नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है। दोस्तों, पड़ोसी देश चाइना से एक बहुत बड़ी न्यूज़ आ रही है। वो न्यूज़ क्या है, आइए विस्तार से बताता हूँ। चाइना की कंपनी एक है जिसका नाम है एवरग्रांड, जो रियल इस्टेट की एक जायंट कंपनी है। जायंट का मतलब बहुत बड़ी कंपनी है। वो सिर्फ चाइना की कंपनी सबसे बड़ी नहीं है, ना ही वो एशिया की सबसे बड़ी कंपनी है, वो दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी है। अब इसमें हुआ क्या जो ये न्यूज़ बन गई है और बहुत बड़ी न्यूज़ बन गई है। दोस्तों, न्यूज़ ये बन गई है कि ये जो चाइना की सबसे बड़ी कंपनी है, पूरी दुनिया की जो सबसे बड़ी कंपनी है, ये अब बंद होने वाली है, ये दिवालिया घोषित हो चुकी है। अच्छा, अब इसमें हुआ क्या जो ऐसा हुआ और इसका भारत पर क्या असर पड़ेगा और दुनिया के लोगों पर क्या असर पड़ेगा, आइए विस्तार से बताता हूँ सारी बातें। दोस्तों, दरअसल इस कंपनी ने अपना जो बिजनेस स्टार्ट किया तो इसने लोगों को एक लालच दिया कि आप बैंकों के पास जो अपना पैसा रखते हैं उनको ना दे करके आप ये पैसा हमें दीजिए और हम आपको बैंक से ज़्यादा ब्याज देंगे। तो लोगों ने इनकी बातों पर विश्वास किया और इनको पैसे दिए। इन्होंने अपना उस पैसे को यूज किया अपने प्रोजेक्ट को पूरा करने के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर के। इंफ्रास्ट्रक्चर में इतना इन्होंने काम किया, आप ये सोचिए कि चाइना के 17-18 सिटी पूरे के पूरे इस कंपनी ने ही डेवलप करे हैं। पूरे के पूरे का मतलब जो पुल इन्होंने बनाए हैं, वहाँ पे रोड्स बनाई हैं, डैम्स बनाए हैं, हॉस्पिटल्स बनाए हैं और जितनी भी चीज़ें होती हैं, अपार्टमेंट्स, पूरी पूरी सोसाइटी, मतलब कि सारी की सारी चीज़ें बनाई हैं। इन्होंने ये सोचा था कि इसको हम डेवलप करेंगे और फिर इसको जनता को हम बेचेंगे और उससे जो भी प्रॉफिट होगा प्रॉफिट हम रख कर और जनता का पैसा वापस कर देंगे। लेकिन जैसा सोचा जाता है एग्जैक्टली वैसा होता नहीं है। उसके लिए कभी-कभी ऐसा भी होता है कि वो चीज़ें पूरी नहीं हो पाती हैं। हुआ क्या, इन्होंने डेवलप तो कर दिया और वो जो इनके प्रोजेक्ट्स थे वो बिके नहीं, और जब बिके नहीं तो ये जनता का पैसा वापस नहीं दे पाए। अच्छा, इन्होंने ऐसा नहीं कि एक दिन की बात हो, ये 2015 से इन्होंने ऐसा करना स्टार्ट किया था और ये पैसे लेते जा रहे हैं, लेते जा रहे हैं, लेकिन वापस नहीं हो रहे हैं। उसके बाद से वहाँ पर धरना प्रदर्शन होना स्टार्ट हो गया इस कंपनी के अगेंस्ट। चाइना के लोग धरना प्रदर्शन कर रहे थे, लेकिन उससे भी कुछ नहीं हुआ। फिर इसके बाद वहाँ की जो अदालत है उसने यहाँ पे अपने आप से इंटरफेयर किया और इस कंपनी को 2021 में इनके अगेंस्ट एक एप्लीकेशन गई जो कोर्ट ने स्वीकार कर ली और इनको 2023 में इनको दिवालिया घोषित कर दिया गया है और अब ये कंपनी बिल्कुल बिकनी है और इसको सारी चीज़ें, इसकी सारी एसेट्स को बेच करके जो भी पैसे मिलेंगे उसे जनता को वापस कर दिया जाएगा। हालांकि जनता को इसमें कुछ नहीं मिलने वाला है। क्यों? क्योंकि इस कंपनी की वर्थ जो होती थी किसी टाइम पर वो 300 बिलियन डॉलर के आसपास होती थी और अब इसके पास 25 से 30 बिलियन डॉलर भी नहीं बचे हुए हैं। तो सोचिए दोस्तों कैसे लोगों का पैसा वापस होगा। हालांकि इस कंपनी को बचाने के लिए चीन की सरकार ने बहुत मेहनत करी है और करोड़ों रुपए, अरबों रुपए इस कंपनी पे लगाए हैं उन्होंने, लेकिन उससे भी इसका कुछ भला नहीं हो रहा है। तो अब इनको फिर से चाइना की सरकार को इस कंपनी में सैकड़ों बिलियन डॉलर की एड देनी चाहिए, तब ये बच सकती है। लेकिन ये बहुत बड़ी अमाउंट होती है, इतना दे पाना अब चीन की सरकार के लिए भी पॉसिबल नहीं होगा, क्योंकि चीन की हालत, चीन की सरकार की हालत खुद बहुत अच्छी नहीं है इस वक्त। वहाँ पे स्टॉक मार्केट नीचे जा रहा है, काफ़ी वहाँ पे लॉसेज ऑलरेडी हैं। दोस्तों इससे और अपडेटेड कोई न्यूज़ आती है इससे रिलेटेड तो मैं आपके लिए अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगा। धन्यवाद।
दोस्तों, आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।